Sangam Mishra YouTube channel पर दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों जैसे आप लोग को पता होगा कि अपनी साइको की डेट आ चुकी है, साइको टेस्ट अपना तीस जुलाई को एक्सपेक्टेड है, ठीक है। तो आ, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या गलती आपको नहीं करनी है, आ, नहीं तो आप कहीं ना कहीं इस पूरी एनटीपीसी की प्रक्रिया से बाहर हो जाओगे। आप एक छोटी सी गलती करोगे सारी मेहनत आप पे पानी फिर जाएगा, ठीक है। तो ये गलती आप लोग को कहीं ना कहीं नहीं करनी है। तो मैं बताता हूँ क्या बात है। देखो एक्चुअल बात ये है, बहुत सारे लोग आपको गुमराह कर रहे नहीं बता रहे, लेकिन मैं पहले भी वीडियो बना चुका था ऑलरेडी साइको टेस्ट के ऊपर। आप लोगों के कुछ लोगों के बैड कमेंट आए, कुछ लोग समझदार हैं समझ गए कि क्या बात है, कुछ लोगों के बैड कमेंट उस पर आए, लेकिन अभी फिर वही मुद्दा फिर सामने आ रहा है। अब अब लोग कह रहे हैं कि आप सर आप सही बोले थे उस टाइम पे, अभी को समझ में आ रहा है ना। तो अभी बात करने वाले क्या मुद्दा था, क्या <coughs> किस विषय पर मैं बात करने वाला हूँ, ठीक है, सॉरी। तो पहली बात यह है कि साइको का डेट आ गया, साइको डेट, ठीक है। तो उस डेट में है थर्टी जुलाई को हमारा साइको होने वाला हम लोग का। उसमें मांगा गया आपसे एक प्रोफार्मा, ठीक है, आपसे एक प्रोफार्मा मांगा गया है। उसमें बोला गया है कि आप ए टू मेडिकल डिक्लेयर करिए खुद को। कहने का मतलब यह है कि आप दिखाइए कि आप A2 Medical Standard में आते हैं। आपको क्या करना है, आपको प्राइवेट या, या, या गवर्नमेंट डॉक्टर से आपको अपना जो नेत्र विशेषज्ञ होगा उससे अपना आई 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 चेकअप करवा के ए टू मेडिकल डिक्लेयर करवा के एक प्रोफार्मा ले जाना है। प्रोफार्मा नहीं ले जाएंगे तो आपको साइको नहीं होगा, ये आपको सब जानते हैं। इसमें जानकारी वाली समझदारी वाली बात यह है कि रेलवे आपने दिखा दिया, आपके नंबर आपके नंबर पाँच सात नंबर ज़्यादा हैं आपके कट ऑफ से, साइको की अच्छी तैयारी कर कर रहे हैं आप, ठीक है। आपने आपका आई में प्रॉब्लम है थोड़ी बहुत, लेकिन आपने डॉक्टर से फर्जी तरीके से बनवा दिया ए टू मेडिकल। अब ये बताइए कि जब कट ऑफ बनेगी फाइनल मेरिट की स्टेशन मास्टर की, तो वहाँ तो वन इस टू वन के रेशियो में आपको ले जाया जाएगा। यही बात मैं पहले भी बोला था, लोग ऑफेंड कर गए थे। वहाँ तो आपको वन इस टू वन के रेशियो में बुलाया जाए, यानी कि अगर 500 सीटें हैं तो 500 लोगों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, 500 लोगों को वन इस टू वन की रेशियो में डीवी और मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। अब वहाँ अगर मेडिकल में आप ए टू नहीं निकलते हैं तो क्या आपको लगता है क्या कि रेलवे आपको दूसरा पोस्ट दे देगी? क्यों देगी भाई, जब आपसे आप डिक्लेरेशन मांगा था तो आपने डिक्लेयर किया था ए टू मेडिकल है। अब आप अब, अब पाँच सौ लोगों को बुलाया गया, अब वहाँ सीटें खाली रह जाएंगी क्या? आपको वहाँ पे अगर वहाँ छटते हैं तो आपको दूसरा पोस्ट मिल जाएगा? नहीं मिलने वाला है। 2015 वाले में भी यही हुआ था, 2015 वाले में भी यही हुआ था कि जिनने A two A two medical अपना डिक्लेयर करवाया था, अगर आरआरबी ने करवाया ए टू नहीं निकला तो वहाँ पूरी प्रक्रिया से वो छट गए, दूसरी पोस्टें नहीं मिली। आप क्यों आप क्यों चाहते हो कि फर्जी अपना ए टू बी टू बनवा के जाना चाहते हो? मत करो। आपका एक आध नंबर है तो करवा सकते हो क्योंकि आपका सिलेक्शन शायद ही हो, लेकिन आपके नंबर अगर तीन चार पाँच चार सात नंबर ज़्यादा हैं तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा कंसर्न दिखाओ और आप सही मेडिकल स्टैंडर्ड को लेके जाना, डॉक्टर से चेक करवाना, वो जो जो एग्जैक्ट होगा उसी के वही दिखाना। अगर ए टू नहीं निकल रहा तो मत जाना, आप मेरी सीट नहीं ले जाओगे, ठीक है ना, ऑलरेडी मैं वर्किंग हूँ। तो आपकी समझदारी के लिए मैंने बहुत पहले वीडियो बनाया था, ढाई महीने पहले, कि आप इस तरीके से छट सकते हो पूरी प्रक्रिया से। कुछ लोग ऑफेंड कर गए। अब ये बताओ, आपने खुद डिक्लेयर कर दिया कि भैया मेरा ए टू है, रेलवे से बोल दिया भैया ए टू है मेरा, मैं डॉक्टर से दिखा चुका हूँ। अब उसने बुला दिया, दस जो जने थे दस जनों को बुला दिया। अब वहाँ पे आप निकल गए, ए टू नहीं निकल रहे हो आप, सी टू निकल गए, तो क्या आपको दूसरी पोस्ट मिल जाएगी? आपने एक सीट तो वहाँ खाई ली, अब क्या वेटिंग लिस्ट में लड़के भरेगी? जब वन is to one की रेशियो में ऑलरेडी शॉर्ट लिस्ट कर चुकी है, रेलवे मान चुकी है कि आप स्टेशन मास्टर हैं, आपके ड्यूटी के लिए बुला दी, अब वहाँ आप ए टू नहीं निकल रहे हैं तो आपकी गलती है, रेलवे की कहीं गलती नहीं है इसमें। और जो लोग कह रहे हैं कि कोई दिक्कत नहीं होगी, वो अधूरा अधूरा ज्ञान लेके बैठे हैं। मैं आपकी समझदारी के लिए हमेशा खड़ा रहता हूँ, ठीक है। तो आप कृपया करके अपना जो एक्चुअल आपका स्टैंडर्ड मेडिकल आता है वही दिखाइएगा। एक आध नंबर वाले हैं तो रिस्क ले सकते हैं, साइको एक्सपीरियंस करने के लिए जा सकते हैं, लेकिन जिनके नंबर अच्छे हैं वो कहीं ना कहीं अगर शॉर्ट लिस्ट हो गए तो और पोस्टें तो जाएंगी ही जाएंगी, वो भी पोस्ट स्टेशन मास्टर वाली चली जाएगी। अगर आपके ए टू मेडिकल रियल में है तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका ए टू नहीं है तो कृपया करके इसमें ना जाए, नहीं तो आपकी और पोस्टें भी चली जा सकती हैं, ठीक है। और पूरा स्टडी करके मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इसमें कोई ऑफेंड करने वाली बात नहीं है। आगे आगे कोई अगर आपके कमेंट होंगे तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है। तो thanks for watching my video, thanks a lot.